जीद फिक्स क्यों कोई स्टुडेंट एक्जाम में 99% ले आता है जबकि तुम्हें लगता है कि तुम बहुत पढ़ते हो और फिर भी तुम्हारे मार्क्स बहुत कमाते हैं ऐसा क्या होता है जो एक टौपर को तुमसे अलग बनाता है इसका जवाब मुझे तुमसे चाहिए ऐसा क्या है ज कि तुम में और एक टौपर में biologically कोई फर्क नहीं है तुमारे शारीरी कंग भी उसी तरह से काम करते हैं जैसे उनके करते हैं तुमारी आखे भी दो को दो पढ़ती है और आठ को आठ तुम भी सोते हो और एक टौपर भी सोता है तुम भी mobile यूज करते हो और वो भी उसके पास भी वही syllabus है टाइम है मोसम है और तुमारी ही तरह अंधेरे में ना पटपाने वाली आखे हैं तो फिर फर्क किस चीज का है फर्क बहुत कम है एक फर्क है टाइम और प्राइटीज का यान की वक्त और प्राथवित्ताओं का एक टौपर को पता होता है कि कौन सी चीज तुमारे सपने सबसे पहले हैं और दूसरा क्या है जो एक टौपर को तुमसे अलग करता है तुमारा मकसद सिर्फ पढ़ना होता है रटना होता है माक्स लाना होता है जबकि एक टौपर का मकसद सिर्फ पढ़ना कभी नहीं होता उसका मकसद कुछ और होता है पढ़ाई त उसको ताकत देती है और क्या फर्क होता एक टॉपर और एक एवरेज स्टुडेंट में टॉपर कभी भी रठता नहीं है वो चीजों को कंसेप्ट को समझता है उनको प्रेक्टिकल वे में अप्लाई करता है इसलिए वो उनको भूलता नहीं है जो तुमारे उपर पंखा चल रहा है कभी तुमने बिजली कटने के बाद ये नोटिस किया है कि वो कितनी सेकेंड बाद रुपता है और उससे फिर ये जानने की कोशिस करी है कि अगर इसको रेगुलेटर से आधी स्पीड पर चलते हुए रोकेंगे तो कितनी सेकेंड में रुकेगा क्या तुमने कभी जानने की कोशिस करी है कि जो ट्यूब लाइट तुमारे रूम में लगी है वो एक सेकेंड में कितनी बार फ्लिक करती है, वो एक घंटे में कितनी युदि निकालती है, अगर पता किया होगा तो एक्जाम में कभी पावर कंजेप्शन का आंसर गलत नहीं होगा, यही फर्क ह एक एवरेज और एक उस इस्टूडेंट में जो जिन्दगी के किसी मकसद के लिए पढ़ता है क्योंकि रटा हुआ ग्यान तो अगली क्लास में जाते ही गायब हो जाएगा लेकिन सीखा हुआ कंसेफ्ट जिन्दगी में बहुत बार काम आता है और याद रखना हर वो रात जिसकी नींद तुमने पढ़ाई के लिए कुर्बान कर दी है वो अपना गर्ज जरूर चुकाएगी थोड़ा धेरे रखो अपनी मेहनत पर विश्वास रखो तुमारी जीत फिक्स होने वाली है जैहिंद वंदे मात्रम तुमारी जीत फिक्स